Welcome to my YouTube channel medical and nurses hub. मेरा नाम है कीर्ति। सो गाइस, जो भी लोग इस चैनल पर नए हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन बटन को प्रेस करके रखें। जब भी मैं वीडियो आपके लिए बनाऊं तो आप लोग तुरंत नोटिफिकेशन देख के जो वीडियो को देख सकें। तो गाइस, हमने अभी रिसेंट में NORCET एग्ज़ाम होने वाला है जो एक सितंबर 2020 को सभी एम्स के लिए तीन हज़ार आठ सौ तीन वैकेंसी निकली है उनके लिए। तो उसके लिए मैंने एक सीरीज़ स्टार्ट की थी। तो हर एक सीरीज़ में पंद्रह से बीस क्वेश्चन रहते हैं, एक क्वेश्चन आपके लिए भी दिया जाता है। तो उस सीरीज़ का पार्ट सिक्स है। और अच्छी बात यह है कि अब मैं आपके लिए डेली एटलीस्ट दो वीडियो मीन्स बीस चालीस से पचास क्वेश्चन है जो पर डे आपको लेके आऊँगी, जब तक आपका NORCET एग्ज़ाम नहीं हो जाता। क्योंकि मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि पंद्रह से बीस क्वेश्चन में कुछ नहीं होगा, बट मैं आपके लिए बार बार बताती हूँ कि इसी चैनल पे आपको प्लेलिस्ट है, उसमें एम्स के पुराने पेपर जितने भी स्टाफ नर्स के हुए हैं, मिडवाइफरी के और जो अदर नर्सिंग के सब्जेक्ट हैं, fundamental medical surgical nursing psychology, सभी के आपको सेपरेट प्लेलिस्ट मिलेंगी, आप लोग उनमें भी जाके चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस पार्ट सिक्स में हम पढ़ेंगे ट्वेंटी प्लस एम सी क्यू रहने वाले हैं विथ रेशनल के। तो मैंने पार्ट फिफ्थ में आपके लिए क्वेश्चन दिया था, उसका आंसर ऑलमोस्ट सभी लोगों ने सही दिया है। क्वेश्चन था Koplik spots are clinical features of. तो जो मीजल्स में जो कॉप्लिक स्पॉट्स देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पे सभी लोगों ने इसका राइट आंसर लिखा था ए मीजल्स। मीजल्स की जो प्रोड्रोमल स्टेज होती है उसमें है जो कॉप्लिक स्पॉट्स देखने को मिलते हैं, मुंह में है जो ओरल कैविटी में कुछ वाइट वाइट पैचेस टाइप से देखने को मिलते हैं, तो वो कहलाते हैं कॉप्लिक स्पॉट्स। तो आज के वीडियो के क्वेश्चन हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है पोजीशन फॉर एनिमा। एनिमा दिया जाता है तो कौन सी पोजीशन यूज की जाती है? ऑप्शन है यहाँ पर left lateral, right lateral, supine और डी प्रोन पोजीशन। तो एनिमा देने के लिए जो पोजीशन यूज की जाती है वो होती है लेफ्ट लेटरल पोजीशन। ये देखिए यहाँ पे इमेज भी दी हुई है, लेफ्ट लेटरल पोजीशन है जो यूज की जाती है एनिमा देने के लिए। Next is blood in urine. यदि यूरिन में ब्लड प्रेजेंट है तो वो कंडीशन क्या कहलाएगी? ऑप्शन है यहाँ पे हीमोसिड्रोसिस, हेमेटोपोइसिस, हेमेट्यूरिया और डी नन ऑफ the above. तो जहाँ यूरिया वर्ड है वो यहाँ पे लिखा भी है कि ब्लड इन यूरिन, तो हीम मतलब होता है ब्लड, यूरिया है ऑलरेडी, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सी हेमेट्यूरिया। ब्लड प्रेजेंट है यूरिन में तो कंडीशन कहलाएगी हेमेट्यूरिया। और जो अदर ऑप्शन है हीमोसिड्रोसिस का मतलब होता है कि जो आयरन है वो ओवरलोड हो जाए किसी भी ऑर्गन और टिश्यू में, तो ये कंडीशन कहलाती है हीमोसिड्रोसिस। और जो दूसरा टर्म है यहाँ पे हेमेटोपोइसिस, तो ये ब्लड सेलुलर कंपोनेंट फॉर्मेशन होने की प्रोसेस है, क्या कहलाती है? हेमेटोपोइसिस। जो स्टीम सेल होती हैं वहाँ पर जो पूरे सेलुलर ब्लड का फॉर्मेशन होता है आरबीसी डब्ल्यूबीसी का, तो वो प्रोसेस क्या कहलाती है? वो कहलाती है हेमेटोपोइसिस। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा?
Blood and urine, that means haematuria. Next is sudden fall of temperature is called. तो टेम्परेचर जो हमने पायरेक्सिया पढ़ा है उसमें बहुत सारे टाइप पढ़े हैं, बहुत सारी स्टेज भी पढ़ी हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि टेम्परेचर का अचानक से गिर जाना, वो कंडीशन क्या कहलाएगी। ऑप्शन है यहाँ पर A crisis, B relapse, C lysis और डी क्वाटिडियन। तो ये कई बार एग्जाम में आया वो क्वेश्चन है। तो टेम्परेचर का अचानक से गिर जाना, हाई है और सडनली गिर जाना, तो वो कंडीशन कहलाती है क्राइसिस। यहाँ पे देखिए <coughs> सॉरी, लाइसिस का मतलब होता है कि जो भी सेल्स हैं उसकी मेम्ब्रेन का टूटना। और जो अदर ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पे, तो पायरेक्सिया के बहुत सारे टाइप होते हैं, कंटिन्यू, इंटरमिटेंट और रेमिटेंट। नेक्स्ट is relapsing. तो कंटिन्यूटेंट फीवर होता है तो इसमें किसी भी तरीके का जो टेम्परेचर है वो घटेगा बढ़ेगा नहीं, एक सा रहेगा। इंटरमिटेंट में क्या होगा, temperature falls to normal every day, per day है जो टेम्परेचर नॉर्मल होगा फिर बढ़ जाएगा। रेमिटेंट में होगा फ्लक्चुएट होगा temperature more than two degree Celsius है, टू डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है जो फ्लक्चुएट होगा बट नॉर्मल नहीं होगा। रेमिटेंट फीवर की ये खासियत है। रिलैप्सिंग में क्या होगा, एक दिन के लिए नॉर्मल हो जाएगा फिर से वापस बढ़ जाएगा। जो रिलैप्सिंग टाइप का जो फीवर है वो मलेरिया की कंडीशन में देखने को मिलता है, लिम्फोमा में, हॉकिंस लिम्फोमा में, पायोजेनिक इन्फेक्शन में। कंटिन्यूड जो फीवर देखने को मिलेगा वो मिलेगा typhoid, drug fever, malignant hyperthermia में। इंटरमिटेंट में कि नॉर्मल है जो फीवर बढ़ेगा फिर क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो ये पायोजेनिक इन्फेक्शन और ट्यूबरक्लोसिस में देखने को मिलेगा। और जो रेमिटेंट है किसी भी एक डिसीज में देखने को नहीं मिलता। नेक्स्ट है यहाँ पे sensitivity and reaction is tested by administering the drug. तो किसी भी मेडिसिन की जो ड्रग की सेंसिटिविटी और रिएक्शन का पता करने के लिए कौन सा रूट है जो यूज़ किया जाता है। ऑप्शन है इंट्रावीनसली, इंट्रामस्कुलरली, इंट्राडर्मली और डी सबक्यूटेनियसली। तो जनरली जो रूट यूज़ किया जाता है किसी भी मेडिसिन की जो टेस्टिंग करनी है, कोई भी ऐसी मेडिसिन है एडमिनिस्टर करने के पहले पता करना है कि आपको एलर्जिक रिएक्शन तो नहीं है इससे, या फिर उस मेडिसिन की कितनी ज़्यादा सेंसिटिविटी है आपकी बॉडी पर, तो जो रूट यूज़ किया जाता है वो होता है इंट्राडर्मली। इंट्राडर्मली इसलिए यूज़ किया जाता है कि डायरेक्ट स्किन में जाके बता देगा ना, तो ये बहुत ही फास्ट जो इसका जो मोड ऑफ एक्शन होगा उतना फास्ट नहीं होगा किसी और तरीके से हमारी बॉडी को हार्म करे, इसीलिए इंट्राडर्मल रूट का यूज़ किया जाता है किसी भी मेडिसिन के जो सेंसिटिविटी और रिएक्शन का पता लगाने के लिए। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा सी, इंट्राडर्मली।
Next is which of the following position is given to a patient with severe breathing difficulty. किसी क्लाइंट के लिए, किसी पेशेंट के लिए बहुत ज़्यादा सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है तो कौन सी पोजीशन प्रोवाइड कराएंगे? ऑप्शन है यहाँ पर सुपाइन, फॉलोअर्स, ट्रेंडलेनबर्ग और D none of the above. तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा फॉलोअर्स पोजीशन। इस तरीके से है जो सिर को थोड़ा ऊपर उठा के रखेंगे, फॉलोअर्स पोजीशन प्रोवाइड कराएंगे ताकि ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही है जो ठीक हो जाए। ऐसा क्यों करेंगे और फॉलोअर्स पोजीशन ही क्यों देंगे? क्योंकि फॉलोअर्स पोजीशन में जो लंग का एक्सपेंशन है, फैलना है, वो क्या रहेगा, सही से होगा और जो डायफ्राम है डाउनवर्ड की तरफ आएगा, नीचे की तरफ, जिसके कारण लंग्स को फैलने के लिए जगह रहेगी। इसीलिए फॉलोअर्स पोजीशन प्रोवाइड की जाती है। और लंग एक्सपेंड होंगे तो सांस लेने में जो दिक्कत हो रही थी वो ठीक होगी। Next is Braden scale is used for assessing the risk for. तो ब्रेडन स्केल कई बार एग्जाम में आए, ब्रेडन स्केल का यूज है जो क्यों किया जाता है, किसके लिए असेस करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन है यहाँ पर डेक्यूबिटस अल्सर, हाइपरटेंशन, यूटीआई और डायबिटीज मेलाइटिस। तो जो ब्रेडन स्केल है इसका यूज जनरली जो डेक्यूबिटस अल्सर है उनका पता करने के लिए किया जाता है। तो प्रेशर अल्सर है या फिर डेक्यूबिटस अल्सर है, उनकी किस तरीके से वो फैल रहे हैं उन सब चीज़ों को पता करने के लिए जो ब्रेडन स्केल इसका यूज़ किया जाता है। ब्रेडन स्केल में है जो छः असेसमेंट पॉइंट होते हैं, सेंसरी, मेंटल, मॉइस्चरिंग चेक की जाएगी, एक्टिविटी, मोबिलिटी, न्यूट्रिशन और फ्रिक्शन एंड शियर, ये सभी चीज़ें हैं जो छः पॉइंट हैं इसमें चेक किए जाते हैं ब्रेडन स्कोर में। टोटल इसकी जो स्कोरिंग होती है वो होती है पंद्रह से सोलह। Next is which of the following preferred site for intramuscular injection in infant. Infant में जो जीरो से एक साल तक के बच्चे हैं उनके लिए इंट्रामस्कुलर जो इंजेक्शन है वो किस मसल्स में है जो दिए जाएंगे। ऑप्शन है deltoid, rectus femoris, vastus lateralis या फिर वेंट्रोग्लूटियल। तो इन्फेंट में जो इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन दिए जाते हैं वो जनरली वास्टस लेटरलिस मसल्स में दिए जाते हैं। So here is the right answer is C. Next is which of the following diagnostic investigation is useful to detect the seizures. Seizures को डिटेक्ट करने के लिए कौन सा डायग्नोस्टिक इन्वेस्टिगेशन और डायग्नोस्टिक टेस्ट है जो यूजफुल माना जाएगा? ईईजी, एक्सरे, सीटी स्कैन और डी एमआरआई। जनरली सीजर्स आते हैं बच्चों में आए बड़ों में, तो एमआरआई भी की जाती है, सीटी स्कैन भी होती है, ईईजी भी होती है, इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफी। बट जो एक्यूरेट रिजल्ट बताएगा वो कौन बताएगा, यहाँ पर क्वेश्चन नहीं है, तो वो आएगा ईईजी, इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफी। इसमें जो इलेक्ट्रोड्स हैं ब्रेन के स्कैल्प में लगाए जाएंगे, जो ब्रेन की एक्टिविटी है, फंक्शनिंग है, उसको चेक किया जाएगा अच्छे तरीके से। तो यहाँ पर सीजर्स को सही तरीके से पता करने के लिए जो इन्वेस्टिगेशन, डायग्नोस्टिक इन्वेस्टिगेशन है फिर टेस्ट होगा वो होगा ईईजी, इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफी।
Next is in measles Koplik spots are seen in. तो कॉप्लिक स्पॉट्स किसमें देखने को मिलते हैं? मीजल्स में। मीजल्स की अलग अलग स्टेज होती हैं, तीन स्टेज होती हैं जनरली, प्रोड्रोमल, पोस्ट मीजल्स और इरप्टिव स्टेज। तो कॉप्लिक स्पॉट्स हैं जो किस स्टेज में देखने को मिलते हैं? तो ये देखने को मिलते हैं प्रोड्रोमल स्टेज में। एक ऐसी स्टेज होती है जिसमें जो अर्ली सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, किसी भी डिसीज़ के अर्ली सिम्टम्स देखने को मिलेंगे after the incubation period and just before the appearance of the characteristic symptom of disease. तो वो स्टेज कहलाती है प्रोड्रोमल स्टेज और इस स्टेज में है जो मीजल्स के में कॉप्लिक स्पॉट्स देखने को मिलेंगे। Next is the abnormal condition in which the umbilical is inserted through the membranes of placenta is known as. तो एक ऐसी एबनॉर्मल कंडीशन है जिसमें अम्बिलिकल क्या हो रही है, प्लेसेंटा में इंसर्ट हो रही है एक मेम्ब्रेन के थ्रू। तो कंडीशन क्या कहलाई, वो कहला ऑप्शन है यहाँ पे बेलामेंटस, बैटलडोर, एब्रप्टो प्लेसेंटा और D none of the above. तो ये कंडीशन कहलाएगी वेलामेंटस कॉर्ड इंसर्शन। जो कॉर्ड है प्लेसेंटा में किसी मेम्ब्रेन के थ्रू इंसर्ट हो रही है। नॉर्मल अम्बिलिकल कॉर्ड इंसर्शन इस तरीके से होगा, बट वेलामेंटस कॉर्ड इंसर्शन है जो कहाँ से होगा, प्लेसेंटा से होते हुए होगा। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, velamentous cord insertion. Next is which is the biochemical marker detected in the mother's blood in NTD. Neural tube defect में मदर के ब्लड में है जो कौन सा बायोकेमिकल मार्कर डिटेक्ट किया जाता है? ऑप्शन है यहाँ पर A alpha fetoprotein, ascorbic acid, alkaline phosphate और D none of the above. तो अल्फा फीटोप्रोटीन है जो एक ऐसा बायोकेमिकल मार्कर है जो सबसे पहले बन जाता है बॉडी में, प्रेग्नेंट लेडीज़ की बॉडी में सबसे पहले बन जाता है। तो ब्लड टेस्ट होता है इसमें, तो एनटीडी के लिए अल्फा फीटोप्रोटीन का लेवल यदि बढ़ा हुआ है, मतलब एनटीडी की कंडीशन यदि बहुत कम है, लो है, तो डाउन सिंड्रोम होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो आपके लिए दोनों चीज़ें पता होनी चाहिए कि अल्फा फीटोप्रोटीन यदि इनकेस कम हाई रहता है अल्फा फीटोप्रोटीन तो एनटीडी के चांस है, इंडिकेट कर रहा है एनटीडी की तरफ, न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट हो सकता है। यदि लो लेवल में है तो डाउन सिंड्रोम होने की शंका है जो हो सकती है। Next is a localized edema और collection of fluid on the fetal scalp that develop during labour is known as. आपने डिलीवरी के टाइम पे जिन भी लोगों ने गायनिक वार्ड में ड्यूटी की होगी as a nurse, nursing officer या फिर स्टाफ नर्स, तो आपने देखा होगा डिलीवरी के टाइम पर जब जो बेबी बाहर आता है उस टाइम पर बेबी का जो हेड है वो कौन शेप में देखने को मिलेगा आपके लिए। तो उस टाइम पे आपको उतनी नॉर्मल टर्मिनोलॉजी पता भी ना हो तो कौन से हेड देखने को मिलेगा आपके लिए, वो कहलाता है कैपट सक्सीडेनम। और जो लोकलाइज्ड एडिमा और फ्लूइड का कलेक्शन रहता है फीटल के स्कैल्प पे और लेबर के टाइम पर ही डेवलप होता है प्रेशर के कारण, तो ये कंडीशन कहलाती है कैपट सक्सीडेनम। ये देखिए यहाँ पे सेफेलोहेमेटोमा में क्या होता है, ब्लड का कलेक्शन होगा।
बट जो कैपट सक्सीडेनम की कंडीशन में क्या है, जो नॉर्मली हेड के यहाँ स्वेलिंग देखने को मिलेगी और लेबर के टाइम पर ही रहेगी और धीरे धीरे है जो ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या होगा? Caput succedaneum. Next is the index for finding effectiveness of contraception is. Contraception method है जो इफेक्टिव, कितनी इफेक्टिव है उनका पता लगाने के लिए कौन सा इंडेक्स है जो यूज़ किया जाता है। ऑप्शन है पर्ल इंडेक्स, लोरेंट्स, पॉन्ड्रल और ब्रोका। तो जनरली कॉन्ट्रासेप्टिव जो मेथड्स हैं उनकी इफेक्टिवनेस, एक्यूरेसी का पता करने के लिए जो इंडेक्स यूज़ किया जाता है वो है पर्ल इंडेक्स। पर्ल इंडेक्स को किस तरीके से डिफाइन किया जाता है? It is defined as number of contraceptive failures per one thousand womens years of exposure. Pearl index में क्या होता है कि कितनी कॉन्ट्रासेप्टिव फेल हुई हैं, सौ वुमेन ने यदि कॉन्ट्रासेप्टिव यूज़ की हैं तो कितने के ऊपर है जो फेल हुई हैं और उन्होंने एक्सीडेंटल प्रेगनेंसी को कंसीव किया है। इसको इस तरीके से है जो कैलकुलेट किया जाता है। Total number of accidental pregnancies divided by total months of exposure into 100। Next is the type of pelvis in which the features are heart shaped brim, narrow fore pelvis and sciatic notch with prominent ischial spine supportive angle more than 90 degree. तो ये किस तरीके की पेल्विस के हैं जो कैरेक्टरिस्टिक्स बताए गए हैं। ऑप्शन है गायनेकॉइड, एंड्रॉइड, एंथ्रोपॉइड और डी नन ऑफ the above. तो हार्ट शेप पेल्विस किस तरीके की पेल्विस होती हैं? तो ये पेल्विस जो मेल में प्रेजेंट होती हैं और ये होती हैं एंड्रॉइड पेल्विस। यहाँ पे पेल्विस के चार टाइप हैं। जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट पेल्विस होती है प्रेगनेंसी के लिए वो होती है गायनेकोलॉजिकल पेल्विस, गायनेकॉइड पेल्विस। और यहाँ पर जो जनरली राउंड और ओवल इनलेट रहेगी और जो एंड्रॉइड पेल्विस रहती है मेल में पाई जाती है, बट कुछ केस में फीमेल में भी पाई जाती है। और इसकी जो इनलेट है किस तरीके की होती है? हार्ट शेप की। तो यहाँ पे आपके लिए जो पेल्विस के टाइप है भी पता होना चाहिए। Next is at eight week of gestation the uterus looks like. आठ वीक की जेस्टेशन जेस्टेशन पीरियड में जो यूट्रस है किस शेप में दिखेगी? ऑप्शन है large orange, cricket ball, size of grapefruit और डी स्मॉल अनरिप्ड पियर। तो आठ वीक के जेस्टेशन में है जो यूट्रस देखने को लगेगी लार्ज ऑरेंज के जैसे। Next is which drug is given to prevent HIV transmission from mother to child. तो एक मदर के लिए कौन सी मेडिसिन दी जाएगी कि उसके बच्चे को एचआईवी से बचाया जा सके, ट्रांसमिशन रोका जा सके एचआईवी ट्रांसमिशन। ऑप्शन है नेविरापाइन, पीसीएम, स्टेविडिन और D none of the above. तो जो स्टेविडिन है जो कॉन्ट्राइंडिकेट रहती है एचआईवी ट्रांसमिशन, एचआईवी सॉरी जो भी प्रेग्नेंट मदर रहती है उनके लिए।
और नेविरापाइन जो पीसीएम है वो दे सकते हैं, कभी कभी इनकेस दी जाती है, पैरासीटामोल है, बट जो नेविरापाइन है मोस्ट इम्पॉर्टेंटली मेडिसिन है जो एचआईवी ट्रांसमिशन को रोकने के लिए यूज़ की जाती है कि मदर से बेबी के लिए एचआईवी का ट्रांसमिशन ना हो, तो उसके लिए दी जाती है nevirapine medicine. Next is SARS virus is a, तो सार्स का नाम तो अभी आप, आपने बहुत सुना ही होगा, अभी पिछले चार पाँच महीने से सुन रहे हैं। तो सार्स क्या है? सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, तो एक तरीके का कोरोना वायरस है। अभी उसकी नई किस्म है जो नई स्पीसीज है फैली हुई है कोविड नाइन्टीन, बट सार्स किस तरीके का वायरस है? Corona virus. Next is visual analogue scale is most widely used to measure. Visual analogue, यहाँ पे आप विजुअल एनालॉग से ही समझ सकते हैं किस चीज़ का पता करने के लिए यूज़ की जाती है। ऑप्शन है sedation, pain intensity, sleep, depth of anaesthesia. तो विजुअल एनालॉग स्केल, तो विजुअल एनालॉग स्केल है जो यूज़ की जाती है दर्द की इंटेंसिटी का पता करने के लिए, कितनी इंटेंसिटी का पेन हो रहा है। यहाँ पर इस स्केल में टोटल टेन पॉइंट होते हैं। जीरो पॉइंट दिया जाता है जब किसी भी तरीके का दर्द ना हो। माइल्ड एनोइंग पेन रहेगा, नैगिंग अनकंफर्टेबल रहेंगे, distressing miserable pain, intense dreadful और हॉरेबल पेन रहेगा, तो आठ से नौ के बीच, आठ तक में रहेगा ये, सात से आठ के बीच में। और worst possible unbearing excruciating pain, जो लेबर पेन देखने को मिलते हैं इस कंडीशन में जनरली। इस तरीके से विजुअल एनालॉग स्केल का यूज है जो दर्द की क्षमता पेन इंटेंसिटी को पता करने के लिए किया जाता है। Next is islets of Langerhans are rich in which part of the pancreas. Pancreas के चार पार्ट होते हैं, नेक, हेड, टेल, बॉडी। तो आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस है जो पेंक्रियास के किस पार्ट में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं? तो पेंक्रियास का जो लास्ट पार्ट होता है टेल, वहाँ पर सबसे ज़्यादा आइसलेट्स प्रेजेंट होते हैं। Next is Korsakoff syndrome caused by deficiency of. तो कोर्साकोफ सिंड्रोम है जो किसकी कमी के कारण देखने को मिलता है? ऑप्शन है यहाँ पर राइबोफ्लाविन, पायरिडॉक्सिन, आयरन और डी थियामिन। विटामिन बी वन की कमी के कारण जो कोर्साकोफ साइकोसिस या फिर कोर्साकोफ सिंड्रोम देखने को मिलता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी थियामिन। लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए, इसका आंसर आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखना, साथ ही साथ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में इसका आंसर आपके लिए बताऊंगी। Absence of living spermatozoa is semen is called. जो लिविंग स्पर्मेटोजोआ है सीमेन में एब्सेंट रहेंगे वो कंडीशन क्या कहलाएगी? ओलिगोस्पर्मिया, एजोस्पर्मिया, ओलिगोजोस्पर्मिया और D none of the above. So I hope guys आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching us, bye bye.